आप सभी को प्रणाम। Herbal Remedies में आपका स्वागत है। मित्रों, आज बात करेंगे जंगलों में पाए जाने वाली एक महान औषधि की। इसको shepherd's_purse, जैसे कि आप देख रहे हैं, इसकी जो शेप है वो पर्स जैसी है, shepherd's_purse. और इसको हम टैक्सोनॉमिकली Capsella bursa pastoris के नाम से जानते हैं और brassicaceae फैमिली का है। इसके लीव्स हल्के हल्के खट्टे जैसे होते हैं, विटामिन सी उसके अंदर पाया जाता है। इसके अलावा इसके अंदर विभिन्न प्रकार के polypeptides, flavonoids, vitamin A, tyramine, histamine और इसका जो बीज होता है, इसके बीज के अंदर fumarates, डाइमिथाइल fumarates और पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स पाए जाते हैं। जो पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं, इनके बारे में हम आपको किसी और दिन डिटेल से कवर करेंगे, लेकिन आज हम बात करते हैं इस प्लांट की न्यूरोप्रोटेक्टिव एक्टिविटी की और ख़ास तौर से इसके साथ हम चर्चा करेंगे एंटी सोरियाटिक एक्टिविटी, यानी कि Psoriasis में भी ये किस तरह से कार्य करता है। तो आइए अब बात करते हैं, इसके अंदर जो फ्यूमारेट पाया जाता है वो हमारे शरीर के अंदर N R F two, N R F two क्या होता है, न्यूक्लियर फैक्टर रिथवाइड टू रिलेटेड जो फैक्टर होता है उसको एक्टिवेट करता है। NrF2 के एक्टिव होने के बाद साथियों क्या होता है कि वो गामा ग्लूटामिल सिस्टीन लाइगेज एंजाइम को एक्टिव करता है और जिससे सिस्टीन का अपटेक बढ़ जाता है और सिस्टीन के ज़्यादा अपटेक होने से ग्लूटाथियोन नाम का एक एंटीऑक्सीडेंट तैयार होता है और यह एंटीऑक्सीडेंट oxidative_stress के कारण जो neurodegenerative डिसीजेस होती हैं, जैसे कि multiple-sclerosis. Multiple-sclerosis में क्या होता है कि हमारी जो नर्व सेल्स होती हैं उनकी जो प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है oxidative_stress के कारण बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और जिससे बॉडी का जो ब्रेन के साथ कनेक्शन है वो लॉस हो जाता है। आदमी को दिखता नहीं है, दिखना बहुत कम हो जाता है, विजन लॉस होने लग जाता है, fatigue बहुत ज़्यादा होती है और उसकी इम्पेयर्ड कंडीशन ऐसी हो जाती है कि उसको पता भी नहीं चलता है कि वो, अ, उसका जो टॉयलेट भी वो कर देता है लेकिन उसको पता नहीं चलता है। यानी कि बॉडी और ब्रेन का जो कनेक्शन है वो उन न्यूरॉन की जो प्रोटेक्टिव लेयर है उसके ख़त्म होने के कारण ऐसा होता है। साइंटिफिकली इसको multiple-sclerosis हम कहते हैं। और उसको सही करने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें ज़्यादा मात्रा में बॉडी में हमारे अंदर ग्लूटाथियोन बनना चाहिए और यह प्लांट NrF2 के एक्टिवेशन के माध्यम से शरीर में ग्लूटाथियोन की बायोसिंथेसिस को बढ़ाता है।
एक बात। दूसरा, Psoriasis में क्या करता है, क्योंकि Psoriasis भी इस तरह की बहुत ही जटिल बीमारी है, इसमें विभिन्न प्रकार के एंटीबायोटिक्स देने के बाद भी इसको निराकरण करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि ये क्या करता है, down regulation of inflammatory cytokines. तो जो इन्फ्लामेशन के लिए जो साइटोकाइनिन होते हैं उसको ये डाउन रेगुलेट करता है, और जो शिफ्ट करता है T H one T H two क्या हुआ है, दो प्रो इन्फ्लामेटरी मीडिएटर्स हैं, इनको ये शिफ्ट करके एंटी इन्फ्लामेटरी जो सिस्टम है, जो रेस्पॉन्स है टी एच टू, उसको एक्टिव कर देता है। इस प्रकार से यह Psoriasis में और multiple-sclerosis में यूज़ किया जाता है। अब यूज़ कैसे करना है, इसको आप हार्वेस्ट कर लीजिए, ड्राई करके इसका पाउडर बना लीजिए और इसको आपको चाय बनाकर पीना है। धीरे धीरे आप देखेंगे दोनों ही प्रकार के डिसऑर्डर्स में ये बहुत अच्छा कार्य करता है। इसके अलावा कहीं आपको चोट लग जाए, कट लग जाए, तो इसको पीस लीजिए और घाव पे लगा दीजिए, आराम से हीलिंग कर देता है। इसके अलावा इसका जो डिकॉक्शन है वो diuretic होता है, यानी कि मूत्रल होता है। उसको पीने के बाद आप पेशाब जाएंगे और पेशाब में अगर kidney जो स्टोन है धीरे धीरे वो घुल के रिमूव हो जाता है, हाइपरटेंशन को कम करता है, कोलेस्ट्रॉल को डाउन करता है। इस प्रकार से यह अपना hepatoprotective इसका मैकेनिज्म है और haemostatic इसकी एक्टिविटी है और इसकी एंटी माइक्रोबियल और एंटीपायरेटिक एक्टिविटी भी इसके अंदर होती है। मुख्यतः आज हमने ये बताया कि इसको हमें multiple-sclerosis जो कि एक neurodegenerative डिसीज़ है और Psoriasis, इसमें हमें इसको यूज़ कर सकते हैं। इसका मोड ऑफ एक्शन हमने आपको बताया, लेकिन एक ध्यान भी ये रखना है कि ये antifertility एक्टिविटी शो करता है। दो महीने से ज़्यादा इसका यूज़ लगातार नहीं करना चाहिए, कम से कम एक सप्ताह का ब्रेक हमें देना चाहिए। और जो प्रेग्नेंट वीमेंस हैं उसको, उनको भी हमें ये नहीं देना चाहिए, ये हमें क्वेश्चन ध्यान रखना है। और अगर आपको ये डिस्क्रिप्शन इंफॉर्मेशन पसंद आए तो सभी के मित्रों के लिए आप इसको साझा कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम।